लीजिए सुनिए देवकीनंदन खत्री के लिखे उपन्यास, चंद्रकांता संतति के दसवें भाग के पहले बयान को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। अब हम थोड़ा सा हाल तिलिस्म का लिखना उचित समझते हैं। पाठकों को याद होगा कि कुंवर इंद्रजीत सिंह कमलिनी के हाथ से तिलिस्मी खंजर लेकर उस गड्ढे या कुएँ में कूद पड़े, जिसमें अपने छोटे भाई आनंद सिंह को देखना चाहते थे। जिस समय कुमार ने तिलिस्मी खंजर कुएँ के अंदर किया और उसका कब्जा दबाया तो उसकी रोशनी से कुएँ के अंदर की पूरी पूरी कैफियत दिखाई देने लगी। उन्होंने देखा कि कुएँ की गहराई बहुत ज़्यादा नहीं है, बनिस्बत ऊपर के नीचे की ज़मीन बहुत चौड़ी मालूम पड़ी और किनारे की तरफ़ एक आदमी किसी को अपने नीचे दबाए हुए बैठा उसके गले पर खंजर फेरना ही चाहता है। कुंवर इंद्रजीत सिंह को यकायक ख्याल गुजरा कि ये जुल्म कहीं कुंवर आनंद सिंह पर ही न हो रहा हो। छोटे भाई की सच्ची मोहब्बत ने ऐसा जोश मारा कि वो अपने को एक पल के लिए भी रोक न सके, क्योंकि साथ ही इस बात का भी गुमान था कि देर होने से कहीं उसका काम तमाम न हो जाए। इसलिए बिना कुछ सोचे और बिना किसी से कहे सुने इंद्रजीत सिंह उस गड्ढे में कूद पड़े। मालूम हुआ कि वो किसी धातु की चादर पर, जो किसी ज़मीन की तरह से मालूम होती थी, गिरे हैं, क्योंकि उनके गिरने के साथ ही वो ज़मीन दो तीन दफे लचकी और एक प्रकार की आवाज़ भी हुई। चमकता हुआ एक तिलिस्मी खंजर उनके हाथ में था, जिसकी रोशनी में और टटोलने से मालूम हुआ कि वे दोनों आदमी वास्तव में पत्थर के बने हुए हैं, जिन्हें देखकर वे गड्ढे के अंदर कूदे थे। इसके बाद कुमार ने इस विचार से ऊपर की तरफ़ देखा कि कमलिनी या राजा गोपाल सिंह को पुकार कर यहाँ का कुछ हाल कहें, मगर गड्ढे का मुँह बंद पाकर लाचार हो रहे। ऊंचाई पर ध्यान देने से मालूम हुआ कि इस गड्ढे का ऊपर वाला मुँह बंद नहीं हुआ, बल्कि बीच में कोई चीज़ ऐसी आ गई जिससे रास्ता बंद हो गया है। कुमार ने तिलिस्मी खंजर का कब्जा इसलिए ढीला किया कि वो रोशनी बंद हो जाए, जो उसमें से निकल रही है और मालूम हो कि इस जगह बिल्कुल अंधेरा ही है या कहीं से कुछ चमक या रोशनी भी आती है। पर वहाँ पूरा अंधकार था, हाथ को हाथ दिखाई नहीं देता था। अस्तु लाचार होकर कुमार ने फिर तिलिस्मी खंजर का कब्जा दबाया और उसमें से बिजली की तरह चमक पैदा हुई। उसी रोशनी में कुमार ने चारों तरफ़ इस आशा से देखना शुरू किया कि किसी तरफ़ आनंद सिंह की सूरत दिखाई पड़े, मगर सिवाय एक चांदी के संदूक के जो उसी जगह पड़ा हुआ था और कुछ दिखाई न दिया। यहाँ तीन तरफ़ पक्की दीवार थी जिसमें छोटे छोटे दरवाजे और एक तरफ़ जाने का रास्ता इस ढंग का था जिसे हर तौर पर सुरंग कह सकते हैं। कुमार उसी सुरंग की राह आगे की तरफ़ बढ़े, मगर ज्यों ज्यों आगे जाते थे सुरंग पतली होती जाती थी और मालूम होता था कि हम ऊँची ज़मीन पर चढ़े चले जा रहे हैं।
लगभग सौ कदम जाने के बाद सुरंग खत्म हुई और अंत में एक दरवाज़ा मिला जो जंजीर से बंद था और कुंडे में एक ताला लगा हुआ था। कुमार ने खंजर मार के जंजीर काट डाली और धक्का देकर दरवाज़ा खोला तो सामने उजाला नज़र आया। अब तिलिस्मी खंजर की कोई आवश्यकता न थी, इसलिए उसका कब्जा ढीला किया और दरवाज़ा लांघ कर दूसरी तरफ़ चले गए। कुमार ने अपने को एक हरे भरे बाग में पाया और देखा कि वो बाग मामूली तौर का नहीं है, बल्कि उसकी बनावट विचित्र ढंग की है। फूलों के पेड़ बिल्कुल न थे, पर तरह तरह के मेवों के पेड़ लगे हुए थे। हर एक पेड़ के चारों ओर दो दो हाथ ऊँची दीवार घिरी हुई थी और बीच में मिट्टी भरने के कारण खासा चबूतरा मालूम पड़ता था। इसके अतिरिक्त अर्थात पेड़ों के चबूतरों को छोड़कर बाकी जितनी ज़मीन उस बाग में थी, सब पर संगमरमर का फर्श था। पूरब तरफ़ से एक नहर बाग के अंदर आई हुई थी और पंद्रह बीस हाथ के बाद छोटी छोटी शाखों में फैल गई थी। जो नहर बाग के अंदर आई थी, उसकी चौड़ाई ढाई हाथ से कम न थी, मगर बाग के अंदर संगमरमर की छोटी छोटी सैकड़ों नालियों में उसका जल फैल गया था। उन नालियों की दोनों तरफ़ की दीवार तो संगमरमर की थी, मगर बीच की ज़मीन पक्की न थी और इसी सबब से यहाँ की ज़मीन बहुत तर थी और पेड़ सूखने नहीं पाते थे। बाग के चारों तरफ़ ऊँची दीवार तथा पूरब तरफ़ एक दालान और कोठरियाँ थीं। पश्चिम तरफ़ की दीवार के पास एक संगीन कुआँ था और बाग के बीचों बीच में एक मंदिर था। कुमार ने पेड़ों से कई फल तोड़ के खाए और चश्मे का पानी पीकर भूख प्यास की शांति की और इसके बाद घूम घूम कर देखने लगे। उन्हें कुंवर आनंद सिंह के विषय में चिंता थी और चाहते थे कि किसी तरह शीघ्र उनसे मुलाकात हो। चारों तरफ़ घूम फिर कर देखने के बाद कुमार उस मंदिर में पहुँचे जो बाग के बीचों बीच में था। वो मंदिर बहुत छोटा था और उसके आगे का सभा मंडप भी चार पाँच आदमियों से ज़्यादा के बैठने लायक न था। मंदिर में प्रतिमा या शिवलिंग की जगह एक छोटा सा चबूतरा था और इसके ऊपर एक भेड़िए की मूरत बैठाई हुई थी। कुमार उसे अच्छी तरह देखभाल कर बाहर निकल आए और सभा मंडप में बैठकर खून से लिखी हुई किताब पढ़ने लगे। अब उन्हें उस किताब का मतलब साफ़ साफ़ समझ में आता था। जब तक बखूबी अंधेरा नहीं हुआ और निगाह ने काम दिया, तब तक वे उस किताब को पढ़ते रहे। इसके बाद किताब संभाल कर उसी जगह लेट गए और सोचने लगे कि अब क्या करना चाहिए। उस बाग में कुंवर इंद्रजीत सिंह को दो दिन बीत गए। इस बीच में वे कोई ऐसा काम न कर सके जिससे अपने भाई कुंवर आनंद सिंह को खोज निकालते या बाग से बाहर निकल जाते या तिलिस्म तोड़ने में ही हाथ लगाते। हाँ, इन दो दिन के अंदर वे खून से लिखी हुई तिलिस्मी किताब को अच्छी तरह पढ़ और समझ गए, बल्कि उसके मतलब को इस तरह दिल में बैठा लिया कि अब उस किताब की उन्हें कोई ज़रूरत न रही।
ऐसा होने से तिलिस्म का पूरा पूरा हाल उन्हें मालूम हो गया और वे अपने को तिलिस्म तोड़ने लायक समझने लगे। खाने पीने के लिए उस बाग में मेवों और पानी की कुछ कमी न थी। तीसरे दिन दोपहर दिन चढ़े बाद कुछ कार्रवाई करने के लिए कुमार फिर उस भेड़िए की मूरत के पास गए जो मंदिर में चबूतरे के ऊपर बैठाई हुई थी। वहाँ कुमार को अपनी कुल ताकत खर्च करनी पड़ी। उन्होंने दोनों हाथ लगाकर भेड़िए को बाईं तरफ़ इस तरह घुमाया जैसे कोई पेंच घुमाया जाता है। तीन चक्कर घूमने के बाद वो भेड़िया चबूतरे से अलग हो गया और ज़मीन के अंदर से घरघराहट की आवाज़ आने लगी। कुमार उस भेड़िए को एक किनारे रखकर बाहर निकल आए और राह देखने लगे कि अब क्या होता है। घंटे भर तक बराबर वो आवाज़ आती रही और फिर धीरे धीरे कम होकर बंद हो गई। कुमार फिर उस मंदिर के अंदर गए और देखा कि वो चबूतरा जिस पर भेड़िया बैठा हुआ था, ज़मीन के अंदर धंस गया और नीचे उतरने के लिए सीढ़ियाँ दिखाई दे रही हैं। कुमार बेधड़क नीचे उतर गए। वहाँ पूरा अंधकार था, इसलिए तिलिस्मी खंजर से चांदनी करके चारों तरफ़ देखने लगे। ये एक कोठरी थी जिसकी चौड़ाई बीस हाथ और लंबाई पच्चीस हाथ से ज़्यादा न होगी। चारों तरफ़ की दीवारों में छोटे छोटे कई दरवाजे थे जो इस समय बंद थे। कोठरी के चारों कोनों में पत्थर की चार मूर्तें एक ही रंग ढंग की और एक ही ठाठ से खड़ी थी। सूरज शक्ल में कुछ भी फ़र्क न था। या था भी तो केवल इतना ही कि एक मूरत के हाथ में खंजर और बाकी तीन मूर्तों के हाथ में कुछ भी न था। कुमार पहले उसी मूरत के पास गए जिसके हाथ में खंजर था। पहले उसकी उंगलियों की तरफ़ ध्यान दिया। बाएँ हाथ की उंगली में अंगूठी थी, जिसे निकालकर पहन लेने के बाद खंजर ले लिया और कमर में लगाकर धीरे से बोले, इस तिलिस्म में ऐसे तिलिस्मी खंजर के बिना वास्तव में काम नहीं चल सकता। अब आनंद सिंह मिल जाए तो ये खंजर उसे दे दिया जाए। पाठक समझ ही गए होंगे कि मूरत के हाथ से जो खंजर कुमार ने लिया, वो उसी प्रकार का तिलिस्मी खंजर था जैसा कि पहले से एक कमलनी की बदौलत कुमार के पास था। इस समय कुंवर इंद्रजीत सिंह जो कुछ कार्रवाई कर रहे हैं, वो बिना जाने बूझे नहीं कर रहे हैं, बल्कि खून से लिखी हुई तिलिस्मी किताब के मतलब को समझ, अपनी विमल बुद्धि से जाँच और ठीक करके करते हैं, तथा आगे के लिए भी पाठकों को ऐसा ही समझना चाहिए। अब कुमार उन दरवाजों की तरफ़ गौर से देखने लगे जो चारों तरफ़ की दीवारों में दिखाई दे रहे थे। उन दरवाजों में केवल चार दरवाजे चार तरफ़ असली थे और बाकी के दरवाजे नकली थे। अर्थात चार दरवाजों को छोड़कर बाकी दरवाजों के केवल निशान दीवारों में थे, मगर ये निशान भी ऐसे थे कि जिन्हें देखने से आदमी पूरा पूरा धोखा खा जाए। कुमार पूरब तरफ़ की दीवार की ओर गए और उस तरफ़ जो दरवाज़ा था उसे ज़ोर से लात मारकर खोल डाला।
इसके बाद बाएं तरफ के कोने में जो मूरत थी उसे बगल में दबा उठाना चाहा, मगर वो उठ न सकी, क्योंकि उनके दाहिने हाथ में वो चमकता हुआ तिलिस्मी खंजर था। आखिर कुमार ने खंजर कमर में रख लिया। यद्यपि ऐसा करने से वहां पूर्ण रूप से अंधकार हो गया, मगर कुमार ने इसका कुछ विचार न करके अंधेरे ही में दोनों हाथ उस मूरत की कमर में फंसाकर जोर किया और उसे जमीन से उखाड़कर धीरे धीरे उस दरवाजे के पास लाए जिसे लात मारकर खोला था। जब चौखट के पास पहुंचे तो उस मूरत को जहां तक जोर से बन पड़ा दरवाजे के अंदर फेंक दिया और फुर्ती से तिलिस्मी खंजर हाथ में ले रोशनी करके सीढ़ी की राह कोठरी के बाहर निकल आए, अर्थात फिर उसी बाग में चले आए और मंदिर से कुछ दूर हटकर खड़े हो गए। थोड़ी देर तो कुमार को ऐसा मालूम हुआ कि जमीन कांप रही है और उसके अंदर बहुत सी गाड़ियां दौड़ रही हैं। आखिर धीरे धीरे कम होकर ये दोनों बातें जाती रहीं। इसके बाद कुमार फिर मंदिर के अंदर हो गए और सीढ़ियों की राह उस तहखाने में उतर गए जहां पहले गए थे। इस समय वहां तिलिस्मी खंजर की रोशनी की कोई आवश्यकता न थी, क्योंकि इस समय कई छोटे छोटे सुराखों में से रोशनी बखूबी आ रही थी, जिसका पहले नाम निशान भी न था। कुमार चारों तरफ देखने लगे, मगर पहले की बनिस्बत कोई नई बात दिखाई न दी। आखिर पूरब तरफ की दीवार के पास गए और उस दरवाजे के अंदर झांक के देखा जिसे लात मारकर खोला था या जिसके अंदर मूरत को जोर से फेंका था। इस समय इस कोठरी के अंदर भी चांदना था और वहां के हर एक चीज दिखाई दे रही थी। ये कोठरी बहुत लंबी चौड़ी न थी, मगर दीवारों में छोटे छोटे कई खुले दरवाजे दिखाई दे रहे थे, जिससे मालूम होता था कि यहां से कई तरफ जाने के लिए सुरंग या रास्ता है। कुमार ने उस मूरत को गौर से देखा जिसे उस कोठरी के अंदर फेंका था। उस मूरत की अवस्था ठीक वैसी हो रही थी जैसी कि चूने की कली की उस समय होती है जब थोड़ा सा पानी उस पर छोड़ा जाता है, अर्थात टूट फूट के वो बिल्कुल ही बर्बाद हो चुकी थी। उसके पेट में एक चमकती हुई चीज दिखाई दे रही थी जो पहले तो उसके पेट के अंदर रही होगी, मगर अब पेट फट जाने के कारण बाहर हो रही थी। कुमार ने वो चमकती हुई चीज उठा ली और तहखाने के बाहर निकल मंदिर के मंडप में बैठकर सोचने लगे कि अब क्या करना चाहिए। थोड़ी ही देर बाद धमधमाहट की आवाज से मालूम हुआ कि मंदिर के अंदर तहखाने वाली सीढ़ियों पर कोई चढ़ रहा है। कुमार उसी तरफ देखने लगे। यकायक कुंवर आनंद सिंह आते हुए दिखाई पड़े। बड़े कुमार खुशी के मारे उठ खड़े हुए और आंखों में प्रेमाश्रु की दो तीन बूंदें दिखाई देने लगी। आनंद सिंह दौड़कर अपने बड़े भाई के पैरों पर गिर पड़े। इंद्रजीत सिंह ने झट से उठाकर गले लगा लिया। जब दोनों भाई खुशी खुशी उस जगह बैठ गए तब इंद्रजीत सिंह ने पूछा, कहो तुम किस आफत में फंस गए थे और क्यों कर छूटे? कुंवर आनंद सिंह ने अपने फंस जाने और तकलीफ उठाने का हाल अपने बड़े भाई के सामने कहना शुरू किया।
तिलिस्मी बाग के चौथे दर्जे में कुंवर आनंद सिंह जिस तरह अपने बड़े भाई से विदा होकर खूंटियों वाले तिलिस्मी मकान के अंदर गए थे और चांदी वाले संदूक में हाथ डालने के कारण फंस गए थे, उसका इस जगह दोहराना पाठकों का समय नष्ट करना है। हाँ, वो हाल कहने के बाद फिर जो कुछ हुआ और कुमार ने अपने बड़े भाई से बयान किया, उसका लिखना आवश्यक है। छोटे कुमार ने कहा, जब मेरा हाथ संदूक में फंस गया तो मैंने छुड़ाने के लिए बहुत कुछ उद्योग किया, मगर कुछ न हुआ और घंटों तक फंसा रहा। इसके बाद एक आदमी चेहरे पर नकाब डाले हुए मेरे पास आया और बोला, घबराइए मत, थोड़ी देर और सब्र कीजिए, मैं आपको छुड़ाने का बंदोबस्त करता हूँ। इस बीच में वो जमीन हिलने लगी जहां मैं था, बल्कि तमाम मकान तरह तरह के शब्दों से गूंज उठा। ऐसा मालूम होता था मानो जमीन के नीचे सैकड़ों गाड़ियां दौड़ रही हैं। वो आदमी जो मेरे पास आया था, ये कहता हुआ ऊपर की तरफ चला गया कि मालूम होता है कुमार और कमलिनी ने इस मकान के दरवाजे पर बखेड़ा मचाया है, मगर ये काम अच्छा नहीं किया। थोड़ी ही देर बाद वो नकाबपोश नीचे उतरा और बराबर नीचे चला गया। मैं समझता हूं कि दरवाजा खोलकर आपसे मिलने गया होगा, अगर वास्तव में आप ही दरवाजे पर होंगे। इंद्रजीत सिंह, हाँ, दरवाजे पर उस समय मैं ही था और मेरे साथ कमलिनी और लाडली भी थी। अच्छा, तब क्या हुआ? आनंद सिंह, तो क्या आपने कोई कार्यवाही की थी? इंद्रजीत सिंह, की थी, उसका हाल पीछे कहूंगा, पहले तुम अपना हाल कहो। आनंद सिंह ने फिर कहना शुरू किया, उस आदमी को गए हुए चौथाई घड़ी भी न हुई होगी कि जमीन एकाएक जोर से हिली और मुझे लिए हुए संदूक जमीन के अंदर घुस गया। उसी समय मेरा हाथ छूट गया और संदूक से अलग होकर इधर उधर में टटोलने लगा, क्योंकि वहां बिल्कुल ही अंधकार था। ये भी न मालूम होता था कि किधर दीवार है और किधर जाने का रास्ता है। ऊपर की तरफ जहां संदूक धस जाने से गड्ढा हो गया था, देखने से भी कुछ मालूम न होता था। लाचार मैंने एक तरफ का रास्ता लिया और बराबर ही चलते जाने का विचार किया, परंतु सीधा रास्ता न मिला। कभी ठोकर खाता, कभी दीवार में अड़ता, कभी दीवार थामे घूमकर चलना पड़ता। जब दुखी हो जाता तो पीछे की तरफ लौटना चाहता था, मगर लौट न सकता था, क्योंकि लौटते समय तबीयत और भी घबराती और गर्मी मालूम होती थी। लाचार आगे की तरफ बढ़ना पड़ता। इस बात को खूब समझता था कि मैं आगे ही की तरफ बढ़ता हुआ बहुत दूर नहीं जा रहा हूं, बल्कि चक्कर खा रहा हूं। मगर क्या करूं, लाचार था, अक्ल कुछ काम न करती थी। इस बात का पता लगाना बिल्कुल ही असंभव था कि दिन है कि रात, सुबह है या शाम, बल्कि वही दिन है या दूसरा दिन। मगर जहां तक मैं सोच सकता हूं कि इस खराबी में आठ दस पहर बीत गए होंगे। कभी तो मैं जीवन से निराश हो जाता, कभी ये सोचकर कुछ ढांढस होती कि आप मेरे छुड़ाने का जरूर उद्योग करेंगे। इसी बीच में मुझे कई खुले हुए दरवाजों के अंदर पैर रखने और फिर उसी या दूसरे दरवाजे की राह से बाहर निकलने की नौबत आई।
मगर छुटकारे की कोई सूरत नज़र न आई। अंत में एक कोठरी के अंदर पहुंचकर बदहवास हो ज़मीन पर गिर पड़ा, क्योंकि भूख प्यास के मारे दम निकला जाता था। इस अवस्था में भी कई पहर बीत गए। आखिर इस समय से घंटे भर पहले मेरे कान में आवाज़ आई, जिससे मालूम हुआ कि इस कोठरी के बगल वाली कोठरी का दरवाज़ा किसी ने खोला है। मुझे यकायक आपका ख्याल हुआ। थोड़ी ही देर बाद ज़मीन हिलने लगी और तरह तरह के शब्द होने लगे। आखिर यकायक उजाला हो गया। तब मेरी जान में जान आई। बड़ी मुश्किल से मैं उठा। सामने का दरवाज़ा खुला हुआ पाया। निकल के दूसरी कोठरी में पहुँचा, जहाँ दरवाजे के पास ही देखा कि पत्थर का एक आदमी पड़ा है, जिसका शरीर पानी में पड़े हुए चूने की कली की तरह फूला फटा हुआ है। इसके बाद मैं तीसरी कोठरी में गया और फिर सीढ़ियाँ चढ़कर आपके पास पहुँचा। कुंवर इंद्रजीत सिंह ने अपने छोटे भाई के हाल पर बहुत अफसोस किया और कहा, यहाँ मेवों और पानी की कोई कमी नहीं है। पहले तुम कुछ खा पी लो, फिर मैं अपना हाल तुमसे कहूँगा। दोनों भाई वहाँ से उठे और खुशी खुशी मेवेदार पेड़ों के पास जाकर पके हुए और स्वादिष्ट मेवे खाने लगे। छोटे कुमार बहुत भूखे और सुस्त हो रहे थे। मेवे खाने और पानी पीने से उनका जी ठिकाने हुआ और फिर दोनों भाई उसी मंदिर के सभा मंडप में आ बैठे तथा बातचीत करने लगे। कुंवर इंद्रजीत सिंह ने अपना पूरा पूरा हाल, अर्थात जिस तरह यहाँ आए थे और जो कुछ किया था, आनंद सिंह से कह सुनाया और इसके बाद कहा, खून से लिखी इस किताब को अच्छी तरह पढ़ जाने से मुझे बहुत फ़ायदा हुआ। यदि तुम भी इसे इसी तरह पढ़ जाओ और याद कर जाओ तो फिर इसकी आवश्यकता न रहे और दोनों भाई शीघ्र ही इस तिलिस्म को तोड़ के नाम और दौलत पैदा करें। साथ ही इसके ये बात भी समझ लो कि बाग में आकर तुम्हारा पता लगाने की नीयत से जो कुछ मैंने किया, उससे इतना नुकसान अवश्य हुआ कि अब बिना तिलिस्म तोड़े हम लोग यहाँ से निकल नहीं सकते। आनंद सिंह, कुछ सोचकर, यदि ऐसा ही है और आपको निश्चय है कि इस रक्त ग्रंथ के पढ़ जाने से हम लोग अवश्य तिलिस्म तोड़ सकेंगे तो मैं इसी समय इसका पढ़ना आरंभ करता हूँ। परंतु इसमें बहुत से शब्द ऐसे हैं जिनका मतलब समझ में नहीं आता। इंद्रजीत सिंह, ठीक है, मगर मैं अभी कह चुका हूँ कि तुम्हें खोजता हुआ जब मैं खूंटियों वाले मकान के पास पहुँचा तो राजा गोपाल सिंह ने आनंद सिंह बात काटकर, जी हाँ, मुझे बखूबी याद है। आपने कहा था कि राजा गोपाल सिंह ने कोई ऐसी तरकीब आपको बताई है कि जिससे केवल रक्त ग्रंथ ही नहीं, बल्कि हर एक तिलिस्मी किताब को पढ़कर उसका मतलब आप बखूबी समझ सकेंगे। अस्तु, मेरे कहने का मतलब ये था कि जब तक आप वो मुझे न बताएँगे तब तक इंद्रजीत सिंह हंसकर <laughs> इतनी उलझन डालने की क्या ज़रूरत थी? मैं तो स्वयं ही वो भेद तुमसे कहने को तैयार हूँ। अच्छा सुनो, कुंवर इंद्रजीत सिंह ने तिलिस्मी किताबों को पढ़कर समझने का भेद जो राजा गोपाल सिंह से सुना था, आनंद सिंह को बताया। इतने ही मैं मंदिर के पीछे की तरफ़ चिल्लाने की आवाज़ आई।
तो दोनों भाइयों का ध्यान एकदम उस तरफ चला गया और तब ये आवाज सुनाई पड़ी, अच्छा अच्छा, तू मेरा सिर काट ले। मैं भी यही चाहती हूं कि अपनी जिंदगी में इंद्रजीत सिंह और आनंद सिंह को दुखी न देखूं। हाय इंद्रजीत सिंह, अफसोस इस समय तुम्हें मेरी कुछ भी खबर न होगी। इस आवाज को सुनकर इंद्रजीत सिंह बेचैन हो गए और जल्दी से आनंद सिंह से ये कहते हुए कि कमलिनी की आवाज मालूम पड़ती है, मंदिर के पीछे की तरफ झपटे और आनंद सिंह भी उनके पीछे पीछे चले। अभी आप सुन रहे थे देवकीनंदन खत्री के लिखे उपन्यास चंद्रकांता संतति के दसवें भाग के पहले बयान को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में।